जय हिंद दोस्तों, A2B2STUDY की यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप सभी के कमेंट पर आधारित आज की वीडियो हमारी होने वाली है। आप सभी ने बहुत सारे कमेंट किए थे कि सर biology की क्लास रेगुलर कराते रहिए। तो दोस्तों, आप सभी के कमेंट के आधार पर ही हम आपको biology के क्वेश्चंस कराते रहेंगे और आपके एग्जाम की डेट तक हम आपको biology के इतने क्वेश्चंस करा देंगे कि सभी को पेपर देना है और D Pharma entrance exam को क्रैक करना है और गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन लेना है। तो दोस्तों, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं हमारी आज की ये क्लास। हमारा आज का जो पहला प्रश्न है वो है, मानव शरीर का मुख्य हिस्सा किसका बना होता है? दोस्तों, most important question है और अगर आप इसे प्रैक्टिकली समझें तो आप इसका आंसर तुरंत दे देंगे। मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में जो होता है वो जल होता है, यानी खून से भी अधिक मात्रा में पानी होता है, यानी जल होता है। तो मानव शरीर का मुख्य जो हिस्सा होता है वो जल से ही बना होता है, यानी पानी। ऑप्शन नंबर फोर हमारा इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो बिल्कुल भी बोर होता है वीडियो के बीच में, तो इसके लिए भी हमने व्यवस्था कर रखा है, तो वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए। तो दूसरा हमारा क्वेश्चन है, एच आई वी का पूरा नाम क्या है? Most important question. और इसी प्रकार एड्स का भी फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो मैंने इसे तो आपको पिछली वीडियो में और इसके साथ साथ आने वाली तमाम वीडियो में बहुत बार बता दिया है कि आपको अब तक तो याद ही हो गया होगा। तो दोस्तों, एड्स जो रोग होता है वो एच आई वी के वायरस से ही फैलता है और उसका फुल फॉर्म जो है वो है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। और उसी प्रकार एड्स का क्या होता है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आ गया आपका तीसरा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें खाद्य फाइबर प्रचुर मात्रा में होता है? दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है आइसक्रीम, बी है सफ़ेद ब्रेड, सी दिया हुआ है सेब और चौथा दिया हुआ है सेवैयाँ, यानी आपने ईद में तो बहुत सारी सेवैयाँ खाई होंगी। दोस्तों, खाद्य फाइबर प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होता है यानी उपस्थित होता है वो आपके होता है सेब में। ऑप्शन नंबर सी जो हमारा है यानी तीसरा सेब, ये हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, सामान्यतः किस पेड़ की टहनी डाल का उपयोग दांत साफ करने के लिए किया जाता है? अरे ये क्वेश्चन अगर नहीं आया तो छोड़ छाड़ दो पढ़ाई भैया। अरे नीम का दातुन से बहुत लोग साफ करते हैं अपने दांत को, ठीक है। और ये जो है ना, ये सबसे आपका क्या कहते हैं, ये जो नीम का टहनी होता है यानी जिसका दातुन बना करके दांत को साफ करते हैं ना, ये आपके टूथपेस्ट से बहुत ज़्यादा हाइजीनिक माना जाता है। सबसे हाइजीनिक होता है आपका ये जो नीम का दातुन बना के इसका ब्रश करते हैं, दांत साफ करते हैं, तो नीम होगा भैया इसका करेक्ट आंसर।
दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लग रही है और वीडियो अगर कोई भी डाउट्स हो तो हमें कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक पूछ सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कृमि हाथी पांव का कारण होता है? दोस्तों हाथी पांव एक प्रकार का रोग है। हाथी पांव में होता क्या है? हाथी क्या होता है? हाथी बहुत बड़ा होता है, बहुत विशाल होता है और पांव माने पांव या कि आपका पैर या फिर आप इसे आ, क्या लेग कह सकते हैं, लेग्स आपके। तो हाथी पाँव यानी कि आपका जो पैर है यानी आपका जो पाँव है वो हाथी के समान हो गया। हाथी यानी फूल गया तभी तो हाथी पाँव कहेंगे। तो हाथी पाँव में क्या होता है, आपके जो हाथ पैर होते हैं वो फूल जाते हैं, बहुत बड़े बढ़ जाते हैं, सूजन आ जाता है। तो ये जो होता है ये फाइलेरिया का एक लक्षण होता है। तो फाइलेरियन वर्क्स होता है, ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। यानी फाइलेरिया एक रोग होता है जिसमें क्या होता है कि आपके हाथ पैर जो होते हैं वो फूल जाते हैं या इसमें सूजन आ जाता है, स्वेलिंग आ जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? दोस्तों ग्लाइकोजन का होता है, ग्लाइकोजनन का होता है तो ग्लाइकोजन देखिए ये आपके यकृत में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है। सबसे पहले ये जान लीजिए, ऑप्शन नंबर फोर हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। और ग्लाइकोजन क्या होता है, जब आपके शरीर में मान लीजिए आपने दो तीन दिन से भोजन नहीं किया, ठीक है, आपने दो तीन दिन से भोजन बिल्कुल भी नहीं किया, आपका दाख माख धस गया, ठीक है, आप एकदम सूखा गए, ऐसे हो गए, देख रहे हैं ना ये कैसा हो गया है, आप ऐसे हो गए। तो ये जब आप ऐसे होते जा रहे हैं, आप भोजन नहीं कर रहे हैं तो कैसे होंगे? तो इस स्थिति में क्या होता है ना कि आपके यकृत में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट जमा रहता है और अगर आप भोजन नहीं कर रहे हैं, आपके शरीर में प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट की जब कमी होती है तो यकृत जो होता है ना ये आपके ग्लाइकोजन को कार्बोहाइड्रेट में बदल के आपके शरीर को ऊर्जा देता है। क्या देता है? ऊर्जा देता है, जिससे कि आप जो दिन जिएंगे तो दिन जिएंगे, उसके बाद आपका काम खत्म हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था और यही क्वेश्चन यहाँ पे आ गया है, इंसुलिन का स्राव किससे होता है? तो अगर ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखें तो ऑप्शन नंबर फोर जो हमारा है यही करेक्ट आंसर होगा, अग्नाशय। दोस्तों ये इंसुलिन होता है, इसका जो स्राव होता है वो अग्नाशय में होता है और इंसुलिन जो होता है इसकी कमी से क्या होता है, इंसुलिन की कमी से एक रोग होता है। और इसे बताइए आप कि इंसुलिन की कमी से कौन सा ऐसा रोग है जो कि शरीर को प्रभावित करता है? तो क्या होता है, इंसुलिन की कमी से होता है आपका शुगर। ठीक है, शुगर ही होता है ना, शुगर होता है और इसे अधिमूत्र के नाम से भी जानते हैं, इसे आप याद रखिएगा। शुगर जो होता है या फिर इसे ब्लड शुगर के नाम से भी जानते हैं और कहीं-कहीं इसने आपने क्या डायबिटीज़ के नाम से जानते होंगे। तो डायबिटीज़ जो होता है इसमें आपके शरीर में इंसुलिन की कमी हो जाती है और इसके लिए बहुत से लोग जो भी इस बीमारी से ग्रसित होते हैं उन्हें इंसुलिन के इंजेक्शन दिया जाता है। तो इंसुलिन की कमी से आपके शरीर में जो कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है वो बहुत अधिक मात्रा में बढ़ जाती है और आपके शरीर में घाव जो होते हैं वो जल्दी पूजते नहीं हैं। और इसके अलावा समस्या क्या होती है कि आपके शरीर में आपके शरीर फूल जाता है और शरीर में कमजोरी, बहुत सारी समस्या आ जाती हैं। तो ये आपके इंसुलिन की कमी से होता है। तो इसका इंजेक्शन आता है मार्केट में, तो ये इंजेक्शन लगाने के बाद रोगी को आराम मिलता है। नेक्स्ट है, आलू की आँखें उपयोगी होती हैं। आलू की आँखें उपयोगी कहाँ होती हैं? बहुत ही most important question है। और जितने भी हमारे छात्र जो हैं, अगर वे किसान से यानी किसानी से या फिर फार्मिंग से संबंधित होंगे, उससे लगाव उनका होगा, तो ये बहुत ही अच्छे जानते होंगे कि जब आलू की नई प्रजाति का उगा उगाया जाता है, यानी जब पुराने आलू के समय ठंडी के मौसम में जब आलू को बोया जाता है, तो वहाँ पर जो किसान होते हैं वो ऐसे आलू का चुनाव करते हैं जिसमें कि अंकुरित हो गया होता है, यानी आलू के ऊपर जो सफ़ेद सफ़ेद भाग होता है ना, उसे अंकुरित करते हैं। और ये भाग जो होता है इसी का यूज़ करते हैं बोने में, आलू को बोने में, ताकि आलू का पैदावार हो सके। तो ये यहाँ पे आपको दिया हुआ है ऑप्शन नंबर सी, कायिक प्रवर्धन के लिए। तो यहाँ पे आप समझिएगा कि आलू की आँखें जो उपयोग होती हैं उसी को आलू की आँख कहते हैं। तो आलू की आँखों का उपयोग होता है कायिक प्रवर्धन के लिए। ऑप्शन नंबर सी हमारा यानी तीसरा हमारा करेक्ट हुआ। नेक्स्ट है एड्रीनोकार्टिकोट्रॉपिक्स हार्मोन्स किसके द्वारा स्रावित होता है? तो दोस्तों एड्रीनोकार्टिकोट्रॉपिक्स जो हार्मोन्स है ये आपका पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। पीयूष ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? तो पीयूष ग्रंथि जो होती है ये मनुष्य के मस्तिष्क में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, दांत और अस्थि को मजबूत बनाने वाली धातु। धातु यहाँ पे दे दिया है, सोच लीजिए, दांत और अस्थि को मजबूत करने वाली धातु। धातु आपका दांत लोहे का बना होता है, धातु, चलिए धातु दे दिया है, धातु ही समझिए। तो दांत और कैल्शियम, अरे हमने आंसर बता दिया, अस्थि को मजबूत करने वाली धातु, अरे कैल्शियम से ही तो दांत और अस्थि मजबूत होती है। आपकी हड्डी जो होती है वो कैल्शियम से ही मजबूत होता है, मजबूती प्रदान होती है। ऑप्शन नंबर ए हमारा फर्स्ट वाला करेक्ट हो जाएगा। में प्रचुर मात्रा में सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं। में में माने किसमें, किसमें प्रचुर मात्रा में सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं? तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन नंबर डी होगा यानी चौथा, शिराओं में सबसे प्रचुर मात्रा में सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं। फाइबर जो होता है हमारे भोजन को, हमारे शरीर में जो खाद्य पदार्थ होते हैं, हम जो भोजन खाते हैं उसको पचाने में इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर आप फाइबर का सेवन करते हैं, फाइबर, ठीक है, तो आपको कभी भी कब्ज की समस्या जीवन में नहीं होगी, ठीक है। तो फाइबर जो होता है हमारे शरीर में भोजन को पाचन में इसका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है।
नेक्स्ट है, लुई पाश्चर चाचा को किस खोज के लिए जाना जाता है? दोस्तों लुई पाश्चर चाचा को रेबीज के टीके के खोज के रूप में जाना जाता है। इन्होंने रेबीज के टीके का खोज किया था और रेबीज का टीका खोज किया था। और रेबीज जो रोग होता है वो किसके द्वारा होता है भैया? तो रेबीज जो होता है ये कुत्ते के काटने से होता है। डॉग्स जो होते हैं ना, इनके मुंह में, इनके लार में, मुंह में एक प्रकार का ऐसा ये रेबीज नाम का एक विषाणु पाया जाता है और इसी के द्वारा रेबीज नाम का रोग हो जाता है। इसका लक्षण क्या होता है? इसका लक्षण दिखता नहीं है। अगर आपको कुत्ता कोई काट लेता है तो इसका इंजेक्शन लगाया जाता है, रेबीज का टीका जिसे बोलते हैं। अगर आपने टीका नहीं लगवाया तो क्या होगा कि करीब 10, 15, 20 साल जब बीतेंगे तो जिसको भी ये कुत्ता काटा होगा तो आपके अंदर क्या होगा कि आप लगा अचानक से क्या होगा ना कि अचानक से वो व्यक्ति भौंकने लगेगा, कुत्ते के समान भौंकने लगेगा या फिर काटने लगेगा, तो उसके अंदर कुत्ते जैसी लक्षण आ जाएंगे अपने आप। तो ये टीका लगाया जाता है, इसीलिए रेबीज के टीके का खोज किया गया था, लुई पाश्चर जी ने किया था। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट है एड्रीनोकार्टिकोट्रोपिक हार्मोन्स किसके द्वारा स्रावित होता है? तो ये क्वेश्चन मैंने करा दिया है, पीयूष ग्रंथि द्वारा होता है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण अरक्तता रोग यानी कि रोग रक्त की कमी या फिर इसे एनीमिया कहते हैं, खून की कमी एनीमिया रोग का लक्षण है। और किसकी कमी से होता है? सबसे अधिक आपके रक्त में जो है वो लोहा पाया जाता है और इसकी कमी से क्या होता है आपके शरीर में अरक्तता यानी कि रक्त की कमी, रक्त अल्पता भी इसे कह सकते हैं। क्या? रक्त अल्पता, रक्त अल्पता यानी खून की कमी आपके शरीर में हो जाती है और ये लोहे के कमी से होती है। लोहे का, और लोहे का सूत्र क्या होता है, फार्मूला क्या होता है? एफ ई होता है, ठीक है। नेक्स्ट है कैंसर और ट्यूमर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? दोस्तों आ गया ना क्वेश्चन। दोस्तों जान जाइए, आपके लिए हमने एक वीडियो बना रखा है द फाइव मिनट शो जो हमारा है, इसमें हमने जितने भी आपके रोग हैं और उनके अकॉर्डिंग जितने भी आपके विषय क्षेत्र फैले हुए हैं विज्ञान के, तो किन किन अध्ययन को किस किस विषय क्षेत्र में बांटा गया है, इसके लिए मैंने आपका द फाइव मिनट शो एक वीडियो बनाया हुआ है। हमारा एक शो है जो कि आपको हर वीक में दो से तीन वीडियो उसके मिलते हैं। तो उस वीडियो को आप अगर देख लेंगे तो आपके जितने भी अध्ययन और उसके विषय क्षेत्र से क्वेश्चन होते हैं वो एक ही वीडियो में कवर हो जाएंगे। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा यानी कैंसर और ट्यूमर का जो अध्ययन होता है वो अर्बुद विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। ऑप्शन नंबर तीसरा हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पौधे में लचीलापन प्रदान करने वाले स्थायी ऊतक को क्या कहा जाता है? पौधे में लचीलापन प्रदान करने वाले एक अस्थायी ऊतक होता है जो कि पौधों में निश्चित रूप से स्थायी रूप में होता है, तो इसे कहते हैं पैरेन्काइमा। ऑप्शन नंबर फोर हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये क्वेश्चन शायद मैंने पिछली वीडियो में आपको करा दिया था या फिर इसके बारे में कुछ बताया हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में सम्मिलित क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है मस्तिष्क और मेरुरज्जु, दो दिया हुआ है आपका अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और अनुमस्तिष्क, तीसरा दिया हुआ है अग्र मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, और चौथा दिया हुआ है उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी कि नॉन ऑफ these. तो दोस्तों मानव के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में सम्मिलित होने वाला मस्तिष्क और मेरुरज्जु होता है। ऑप्शन नंबर एक हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा परजीवी नहीं है? ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है मच्छर, बी है घरेलू मक्खी, तीन दिया हुआ है जूं और चौथा दिया हुआ है किरनी। दोस्तों इसमें जो हमारी घरेलू मक्खी होती है, जो कि आप खाना खाने बैठेंगे तो आगे भन भन करने लगेंगी, तो घरेलू मक्खी जो है ये आपकी परजीवी नहीं है। most important question है आज की इस क्लास का, किसने सर्वप्रथम पेसमेकर का आविष्कार किया था? पेसमेकर क्या है? देखिए पेसमेकर उस मनुष्य के लिए काम में आता है जिसके शरीर के धड़कन की गति जो होती है, यानी जो उसके हार्ट बीट होती है वो धीमी होती है या फिर तेज़ होती है, उसका जो हार्ट है वो तेज़ धड़कता है या फिर बहुत धीमी गति से धड़कता है। तो पेसमेकर जो कार्य करता है, क्या कार्य करता है? आपके शरीर के हृदय की गति को मेंटेन करता है, यानी उसे नॉर्मली धड़काने का प्रयास करता है। तो पेसमेकर इसका आविष्कार किसने किया था? most important question ये है। तो दोस्तों जान लीजिए कि पेसमेकर जो है इसका आविष्कार किस, वो जॉन होप्स के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर दो जो हमारा है इसका मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। जॉन हॉब्स के द्वारा पेसमेकर का आविष्कार किया गया था और इसका कार्य क्या है पेसमेकर का, ये मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट है, पेनिसिलिन किसका प्रतिजैविक उत्पन्न करता है? दोस्तों पेनिसिलिन जो है ये पी नोटेटम इसका प्रतिजैविक उत्पन्न करता है। ऑप्शन नंबर दो जो हमारा है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाता है? दोस्तों पाचन क्रिया में प्रोटीन जो है ये किस पदार्थ में बदल जाता है? देखिए प्रोटीन जो होता है वो पाचन क्रिया में एमिनो अम्ल में बदल जाता है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन इससे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या बनता है कि प्रोटीन है, ये क्वेश्चन बना है पिछले एग्जाम Question Paper में, प्रीवियस ईयर के Question Paper में, इसलिए मैं बता रहा हूँ। प्रोटीन है, बस इतना क्वेश्चन पूछा हुआ था और आपको ऑप्शन दिया हुआ था उसमें क्या कि ये क्या है आपका कार्बोहाइड्रेट है, एमिनो अम्ल भी उसमें दिया था, ग्लूकोज दिया था, शर्करा दिया था और विटामिन दिया था, बहुत सारे दिए थे, चार ऑप्शंस, ठीक है। तो प्रोटीन है, प्रोटीन क्या है? प्रोटीन एक एमिनो अम्ल है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी करा रखा है, तो इसका ऑप्शन नंबर जो फोर है यानी यकृत यानी लीवर आपका, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा।
दोस्तों हमारी आज की इस क्लास का आखिरी प्रश्न है और most important question है, इसको समझने का प्रयास करिए। दूध से दही बनने में किस जीवाणु का उपयोग होता है? दोस्तों इससे आपको हम तीन क्वेश्चन बताएंगे कम से कम, ठीक है। दूध से दही बनने में किस जीवाणु का उपयोग होता है? देखिए दूध से दही बनने में जिस जीवाणु का उपयोग होता है उसका नाम मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, लैक्टोबैसिलस। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक देख रहे होंगे आप, तो लैक्टोबैसिलस जो है ये हमारा इसका जीवाणु होता है जो कि दूध से दही का निर्माण करता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों इससे एक क्वेश्चन ये बनता है कि देखिए बहुत से लोगों में ये समस्या होती है एक प्रकार की कि अगर वो दूध पी लेते हैं तो उनको दूध पचता नहीं है, दूध पचता नहीं है अर्थात उन्हें गैस हो जाती है, कब्ज जैसी समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो ये जो रोग होता है ये दूध से ही होने वाला रोग है, ठीक है। ये जो रोग है ना ये दूध से ही फैलता है, ठीक है, दूध से ही फैलने वाला रोग है ये। और उस रोग का अगर नाम आपको पूछ लिया है कि दूध से होने वाले रोग को क्या कहते हैं, या फिर जिस मनुष्य में दूध का पाचन ठीक तरीके से नहीं होता है तो वो किस प्रकार का रोग होता है या उस रोग का नाम क्या है, तो दोस्तों इसको नोट कर लीजिए। उस रोग का नाम है लैक्टोबैसिलस। क्या नाम है? लैक्टोबैसिलस। यहाँ पे मैं आपको लिख भी देता हूँ। तो दोस्तों ये जो रोग है ये है लैक्टोबैसिलस, जो कि दूध से होने वाला रोग है। तो दोस्तों ये था हमारी आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य कर दें, जिससे आपके साथ उनकी भी एक अच्छी तैयारी हो सके और उनका भी भला हो सके। तो अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको हम ऐसी ही वीडियोज़ देते रहते हैं और हमारे चैनल पर ऑलरेडी बहुत सारे सब्जेक्ट्स के Question Paper और वीडियोज़ अवेलेबल हुए, तो उन वीडियोज़ को भी देखते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।